ये काली सी दिखने वाली चीज़ अनार के फलों का साइज़ बड़ा कर देगी। इसी के साथ साथ आपके पौधे पर फल भी ज़्यादा आने लगेंगे। तो ये चीज़ क्या है और कितनी यूज करनी है, आगे वीडियो में हम सभी बातें जानने वाले हैं। अनार के फलों का साइज़ पहले से कई गुना बड़ा होने लगेगा। जी हाँ दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आप लोगों के साथ एक ऐसी खाद शेयर करने वाले हैं जिसकी सहायता से आपका पौधा ग्रोथ तो करेगा ही, लेकिन उसी के साथ आपके फलों का साइज़ जो है वो भी इंक्रीज हो जाएगा, यानी कि फलों का साइज़ जो है काफ़ी इस तरीके से बड़ा होने लगेगा। ये देखिए, मैं आप लोगों को अच्छी तरीके से दिखा देता हूँ। और भी हमारे पौधे पर जो है अनार आ रहे हैं और इनके फलों के साइज़ की बात की जाए तो इनके फलों के साइज़ जो है पहले छोटे आते थे, लेकिन जब से हमने इस पौधे में जो है खाद का उपयोग करना प्रारंभ किया है, तब से हमारे अनार के पौधे पर जो है फलों का साइज़ भी काफ़ी बड़ा आ रहा है। और पौधे पर जो है इस तरीके से देखिए फल भी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आ रहे हैं। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं, अगर आपके अनार के पौधे पर भी फल नहीं आते हैं या फिर आते हैं तो कम मात्रा में आते हैं और फलों का साइज़ जो है वो काफ़ी जो है छोटा होता है, तो आज हम आप लोगों को यही सभी बातें बताने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आप लोगों को अपने अनार का पौधा दिखा देता हूँ जिस पर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में जो है फल आ रहे हैं। ये देखिए, ये पौधा हमने इस तरीके से यहाँ पर अपने ज़मीन में लगाया हुआ है, ये देखिए, और काफ़ी तरीके से इस पर हैवी फ्रूटिंग हो रही है, ये देखिए। और हमने इस पौधे पर जाल भी लगा रखा है जिससे हमारे पौधे पर तोते या पक्षी गिलहरी नुकसान न कर सकें। ये देखिए, ये देख लीजिए, काफ़ी अच्छी तरीके से हमारे पौधे पर जो है फ्रूटिंग हो रही है और इनके फलों का साइज़ भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो रहा है। अनार के पौधे पर ज़्यादा बड़े और ज़्यादा फल लेने के लिए हमें सबसे पहले अपने पौधे पर, जो हमारे पौधे पर फ्लावरिंग का टाइम होता है, तभी हम इस प्रक्रिया को अप्लाई अपने पौधे में करेंगे। तो हमारे पौधे पर ये देखिए काफ़ी अच्छी तरीके से जो है फ्लावरिंग भी हो रही है और जितनी भी हमारे पौधे पर सूखी ब्रांचेस हैं उन्हें आप लोगों को कटर की सहायता से कट कर देना है। ये देखिए, हमने अपने एक सीमेंट पॉट में अनार का पौधा लगाया हुआ है जिस पर काफ़ी अच्छी तरीके से फ्लावरिंग हो रही है।
सबसे पहले आप लोगों को एक चाकू लेना है या फिर कोई गार्डनिंग टूल, उसकी सहायता से आप लोगों को सभी मिट्टी जो है उसकी अच्छी तरीके से गुड़ाई कर देनी है। आप लोगों को गुड़ाई एक से डेढ़ इंच गहराई तक करनी है। गुड़ाई कर देने के बाद आप लोगों को ये मिट्टी जो है गार्डनिंग टूल की सहायता से बाहर कर लेनी है। तो चलिए जल्दी जल्दी से हम जो है अपने एक पॉट में गार्डनिंग टूल की सहायता से गमले की मिट्टी जो है उसे बाहर कर लेते हैं। इस तरीके से आप अपने पौधे से जो है मिट्टी बाहर निकाल सकते हैं। तो फाइनली दोस्तों, हमने अपने गमले से गार्डनिंग टूल की सहायता से मिट्टी को हमने बाहर निकाल लिया है। दोस्तों, अब हम अपने पौधे में वर्मी कंपोस्ट या फिर कंपोस्ट खाद यूज करने वाले हैं, लेकिन हम अपने पौधे में वर्मी कंपोस्ट खाद का प्रयोग कर रहे हैं। वर्मी कंपोस्ट खाद अगर आप का पौधा गमले में लगा हुआ है तो आपको 100 से 150 ग्राम वर्मी कंपोस्ट खाद लेनी है और पूरे गमले में आप लोगों को अच्छी तरीके से फैला देनी है। और इसी के साथ हमें एक खाद और लेनी है, इसका नाम सीवीड है। ये समुद्री शैवाल से बनाया जाता है दोस्तों। ये आप लोगों को एक से डेढ़ चम्मच सीवीड खाद लेनी है और गोबर खाद जो हमने डाली थी उसी के ऊपर एक लेयर बना देनी है सीवीड की। इस तरीके से आप अपने सीवीड खाद की लेयर बना सकते हैं। और जो हमने पहले गमले से मिट्टी बाहर निकाली हुई थी, अब उसी मिट्टी को फिर दोबारा से हम एक मिट्टी की लेयर बना लेंगे और गमले को मिट्टी से भर देंगे। एक सतह से आप लोगों को समान सतह बना देनी है दोस्तों। इस तरीके से आप बना सकते हैं। इसके बाद आप अपने पौधे में भरपूर वाटरिंग कर दीजिएगा। इस तरीके से आप अपने अनार के पौधे में अच्छी तरीके से भरपूर वाटरिंग कर दे देंगे। तो चलिए जल्दी से हम अपने पौधे की वाटरिंग किए लेते हैं। और दोस्तों, इसके बाद आपके अनार के पौधे पर जितनी भी सूखी ब्रांचेस हैं उन्हें आप लोगों को कटर की सहायता से कट कर देना है। तो फ्रेंड्स, इस प्रक्रिया को अप्लाई करके आप अपने अनार के फलों का साइज़ बड़ा कर सकते हैं।